दोस्तों, आप सबको पता है कि मध्य प्रदेश में आरक्षण विवाद चल रहा है। OBC आरक्षण का जो 27 परसेंट वाला मुद्दा है उस पर कोर्ट में अभी विचाराधीन है मामला, और इस वजह से जितने भी रिजल्ट्स बहुत महीने बाद जारी किए जा रहे हैं वो सारे रिजल्ट्स जो हैं वो तेरह परसेंट पदों को होल्ड करके जारी किए जा रहे हैं। इसका मतलब कि सिर्फ सत्तासी परसेंट जो पोस्ट हैं उन्हीं के रिजल्ट्स जारी जारी किए जा रहे हैं और उन्हीं पर नियुक्तियाँ दी जाएंगी, बाकी जो पद हैं वो होल्ड पर रहेंगे। इससे रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छी जानकारी एक आर्टिकल मुझे दैनिक भास्कर के एक प्रमुख पेज पर दिखाई दी। सत्ताईस फरवरी के दैनिक भास्कर के इस पेज पर इससे रिलेटेड जो आर्टिकल है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। आपके स्क्रीन पर ये आर्टिकल दिख रहा है। सत्ताईस परसेंट OBC आरक्षण के चलते कई भर्तियों में तेरह परसेंट पद होल्ड हैं, जो कि आपको पता है। इसके अलावा विशेषज्ञ बोल रहे हैं, जितने भी विशेषज्ञ हैं, कानून के जानकार जो हैं, इस तरह के मामलों के जो जानकार हैं, उनका कहना है कि असल में इस विवाद में तेरह परसेंट पदों को होल्ड करके परिणाम जारी करना और नियुक्ति देने से बेहतर ये होगा कि चौदह परसेंट आरक्षण पे ही भर्तियां की जाए। जितने भी नई वैकेंसीज आएँ उन पर भर्तियां चौदह परसेंट आरक्षण के साथ ही किया जाए, ये ज़्यादा बेटर होगा। कम से कम पूरे हंड्रेड परसेंट पदों पर भर्तियां तो होंगी। तो ये तर्क सही भी लगता है। एक तो ऐसे ही बेरोजगारी है, पोस्ट ऐसे ही कम निकलते हैं, उसमें से भी अगर तेरह परसेंट पदों को होल्ड कर दिया जाएगा तो उतने बच्चे जो उन पदों पर नौकरियां कर सकते थे, जॉब पा सकते थे, भले ही वो जनरल कोटे से पाते, ओपन कैटेगरी से पाते, लेकिन कम से कम जॉब तो होती उतने लोगों के पास। अब ये तेरह परसेंट होल्ड करने की वजह से पता नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि ये मामला कब सुलझेगा, कब उन होल्ड पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी, की जाएंगी या नहीं। और कई लोग जो वेटिंग में रहेंगे वो बेचारे इंतज़ार करते करते ही रह जाएंगे, उनकी तकलीफ़ें ख़त्म नहीं होंगी। तो इसलिए ये सलाह दिया जा रहा है विशेषज्ञों के द्वारा कि इससे अच्छा तो होता कि चौदह परसेंट आरक्षण के साथ ही भर्तियां कराई जाती। तो इस मामले में और क्या कुछ कहना है और क्या जानकारी इसमें है, थोड़ा सा वो भी देख लेते हैं। भास्कर के एक्सपर्ट्स का जो कहना है वो ये है कि तेरह परसेंट पद होल्ड करना गलत है, सभी वर्गों का नुकसान हो रहा है इसकी वजह से, मतलब इसकी वजह से जनरल कैटेगरी का तो नुकसान हो रहा हो ही रहा है, OBC कैटेगरी का भी नुकसान हो रहा है। और साथ ही ये इन परीक्षाओं की वजह से mppsc या esb के माध्यम से लिए गए सभी परीक्षाएं, इन सभी परीक्षा परिणाम, ये सभी परीक्षा परिणाम प्रभावित हो रहे हैं। और न सिर्फ परीक्षा परिणाम प्रभावित हो रहे हैं, इनमें शामिल बच्चे और उनके फैमिली भी प्रभावित हो रही हैं। तो या तो सरकार को बहुत जल्दी ये मामला सुलझा लेना चाहिए या फिर सारी भर्तियां चौदह परसेंट आरक्षण के साथ ही करा लेनी चाहिए, जिससे ये जो ये इस तरह से है कि सामने थाली में परोसा हुआ वो तेरह परसेंट पद तो रहेगा, लेकिन वेटिंग में खड़े बच्चे बस उसे देखते रहेंगे और न जाने कब उन्हें इस इन पदों पर नौकरी करने का मौका मिलेगा। अच्छी जानकारी लगी इसलिए मैंने आपसे शेयर की। अगर आपको भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपका और हमारा साथ बना रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।